महिंद्रा ने जैसे कि भाई ठान लिया है कि आफ्टर मार्केट एसेसरीज का दुकान बंद करवाने ही वाला है। साठ हज़ार रुपये में आपको क्या मिल रहा है ये चलिए अब आपको पहले दिखाते हैं। भाई ये एक क्यों छोड़ दिया महिंद्रा ने, आपको पूरा टॉप वेरिएंट वाला फील मिलने लगेगा। महिंद्रा ने अगर नाम बिग डैडी ScorpioN का दिया है तो कुछ सोच समझ के दिया है। एक महिंद्रा और एक मारुति, दो नहीं मान रहा है। इसकी को थोड़ा सा अपडेट कर दे तो मज़ा आ जाए। टॉप वेरिएंट ये जेन्युइनली है सेफ्टी के हिसाब से भी। सत्रह से लेके बीस लाख के बीच में ये उन सारे ही अपने कॉम्पिटिटर्स को एक अच्छी टक्कर दे सकेगा। तो हेलो दोस्तों, welcome to AutoTube India. और आपको बता दूं कि महिंद्रा ने जैसे कि भाई ठान लिया है कि आफ्टर मार्केट एसेसरीज का दुकान बंद करवाने ही वाला है, क्योंकि कुछ नए एडिशन लेके या कुछ नए ऐसे वेरिएंट्स अपनी सेलेक्टेड एसयूवीज़ में ला रहा है कि जिससे जो आफ्टर मार्केट की दुकान है ना वो पूरी तरह से बंद होने वाली है। कुछ दिन पहले मैंने आपको थार का वीडियो दिखाया था जो अर्थ एडिशन में, उसमें भी जो वैल्यू फॉर मनी जो अमाउंट है बढ़ा के और उतनी सारी चीज़ें दी थी, वही सेम चीज़ आपको इस नए वेरिएंट स्कॉर्पियो में मिलेगी जो कि है Z8 select. क्योंकि बहुत सारे लोग हैं वो Z6 पे जाते थे क्योंकि वो वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट ढूंढते थे, लेकिन ये जो वेरिएंट है ये ज़्यादा यानी most value for money variant बन गया है और इसका नाम है Z8 select. Z8 top variant आता था, उससे भी ये सस्ता है और Z8 Z6 के बीच में है। तो पहले मैं आपको बताता हूं कि भाई अमाउंट में क्या अंतर आया है। सबसे पहले भाई देखो, कोई भी कस्टमर आता है ना, वो पहले देखता है पैसा, क्या अंतर आया है उस हिसाब से। तो ये मैंने एक शीट ली है जिसमें Z6 और Z8 में अगर आप मैनुअल ट्रांसमिशन में लेते हैं तो एक लाख चालीस हज़ार रुपये का अंतर आता है, बड़ा अंतर है। और वहीं अगर आप डीजल में जाते हैं, क्योंकि Z6 जो है वो पेट्रोल में आती नहीं तो आप बट ऑब्वियस से कंपेयर नहीं कर सकते, लेकिन अगर Z6 diesel automatic में जाते हैं Z6 से Z8 select में तो सिर्फ साठ हज़ार रुपये का अंतर है। अब इस साठ हज़ार रुपये में आपको क्या मिल रहा है ये चलिए अब आपको पहले दिखाते हैं। तो भैया फ्रंट से आप देखोगे तो आपको टॉप वेरिएंट वाला पूरा फील मिलेगा, क्योंकि फील ही नहीं मिलेगा, फीचर्स भी मिलेंगे। जैसे आपको यहाँ पे प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स हो गया, एलईडी हेडलैम्प्स हो गया, सीक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर्स हो गया, एलईडी डीआरएल्स हो गए, फॉग लैम्प्स भी यहाँ पे आपको मिल रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको क्रोम की लाइन मिल रही है, ये जो सिक्स लाइंस होती हैं ये भी आपको क्रोम की मिल रही है। वहीं स्किड प्लेट को भी देखेंगे तो ये सिल्वर फिनिश में आपको स्किड प्लेट मिल रही है। जो नहीं मिल रहा है आपको, ये तो Z6 से Z8 select में हो रहा है, लेकिन Z8 जो टॉप वेरिएंट है उसमें नहीं मिल रहा है, जो वो है कैमरा और आपको फ्रंट पार्किंग सेंसर्स। बाकी जो लुक वाइज है वो आपको एकदम टॉप वेरिएंट वाला फील आएगा, क्योंकि वहीं पे Z6 variant है। आप अगर फ्रंट से देखोगे ना तो आपको अंतर समझ में आ जाएगा। उसमें जो फ्रंट पूरा दिया है वो सिल्वर फिनिश में दिया है, क्रोम नहीं है, वहीं फॉग लैंप्स नहीं है, स्किड प्लेट नहीं है, तो एक डल डल सी दिख रही है। लेकिन यहाँ पे आपको जो मैं बोल रहा हूँ कि अगर आप डीजल ऑटोमेटिक लेते हैं तो सिर्फ साठ हज़ार रुपये में ये फ्रंट जो है पूरा टॉप वेरिएंट वाला मिलेगा और साथ ही फीचर्स साइड में भी आते हैं। तो साइड प्रोफाइल की अगर हम बात करेंगे तो भाई एलॉय व्हील्स यहाँ पे ऐड हो गए हैं, लेकिन ये आपको 17 इंच में मिलेंगे, दो सौ पैंतालीस पैंसठ आर सत्रह है। वहीं जो टॉप वेरिएंट में है वो आपको 18 इंच के मिलते हैं। अच्छी चीज़ क्या है कि जो डिज़ाइनिंग है ना वो आपको एकदम टॉप वेरिएंट वाले ही जैसी है, बस ये 17 है उसमें 18 आता है। तो लुक वाइज कोई इसको बहुत पास से देखेगा तभी जज कर पाएगा, नहीं तो आपको टॉप वेरिएंट वाला ही फील देगा। इसके अलावा अगर साइड में हम चलते हैं तो ये आपको Z6 में ब्लैक पूरा मिलता है, ये सिल्वर पार्ट नहीं मिलता। यहाँ पे ये सिल्वर वाला पार्ट क्लाइडिंग्स में ऐड हो गया है। इसके अलावा जो ओ आर वी एम्स इसके हैं ये इलेक्ट्रिकल एडजस्ट इसमें आपको मिलते हैं, लेकिन ऑटो फोल्ड नहीं मिलते, मैनुअली ये आपको इसको मोड़ना रहेगा। यहाँ क्रोम की लाइन भी ऐड हो गई है Z6 से Z8 select में। इसके अलावा आपको साइड प्रोफाइल में ये जो रूफ रेल्स है, रूफ रेल्स आपको मिलती है Z6 में, लेकिन सिल्वर फिनिश नहीं होती, पूरी ब्लैक होती है। तो यहाँ पे आपको वो सिल्वर वाली चीज़ मिल गई और साथ ही एड्रेनॉक्स ऐड हो गया। तो भाई एड्रेनॉक्स की बैजिंग भी आपको यहाँ पे मिल गई है, वो अंदर से दिखाएंगे कि सिस्टम में क्या कुछ चेंज हुआ है। बैक प्रोफाइल की बात करते हैं तो यहाँ पे भी आपको वो क्रोम की जो लाइन है वो मिल गई है, जो आपको Z6 से Z8 वाले टॉप वेरिएंट वाला जो फील होता है वो आपको बैक से भी पूरा देखने को मिलेगा, क्योंकि शार्क फिन एंटीना मिल रहा है, स्पॉइलर मिल रहा है, स्टॉप लैम्प मिल रहा है, डिफॉगर मिल रहा है, वाइपर मिल रहा है। ये सारी चीज़ आपको स्कॉर्पियो एन की बैजिंग है, एलईडी टेल लाइट्स है। और जो एक और चीज़ जो ऐड हुई है Z6 की अपेक्षा वो है इसमें बैक कैमरा। वो बैक कैमरा मिल गया, साथ ही दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। इसको ओपन करके भी हम दिखाएंगे तो बूट स्पेस ये अच्छा कर्व बनाया है कि भाई अगर कोई यहाँ पे लगेज रखा हुआ है ना तो ये इसमें अड़े ना। यहाँ पे इसको लेकिन डल ही रखा गया है। दरवाज़ों में भी मैं दिखाऊंगा वहाँ सिल्वर ऐड कर दिया गया, भाई ये एक क्यों छोड़ दिया महिंद्रा ने, ये भी ऐड कर देते तो बहुत अच्छा है। साथ ही आपको हाइड्रोलिक यहाँ पे शॉकर भी मिलते हैं ताकि आप डोर ओपन करें तो ये अपने आप पीछे चले जाएं। यहाँ पे ये सीट्स है, यहाँ पे पहले आपको ये सेटअप नहीं मिलता था जो रिंच और ये सब रखते हैं, ये अब आपको थर्माकोल के साथ मिलने लगा है ताकि ये आवाज़ ना करे। साथ ही जो इसकी फ्लोरिंग है थोड़ी सी ऊपर आ गई है ताकि आप अगर इस सीट को गिराने के बाद अपना लगेज मूव करते हैं तो वो अड़े ना, एक बार में जाए अंदर और बाहर निकल सके। तो ये हो गया भाई। अब अंदर से चलते हैं, इंटीरियर से भी आपको दिखाते हैं कि क्या कुछ चेंजेस हुए हैं। तो इंटीरियर से जैसे ही आप आएंगे ना तो वो अंदर आपको पूरा टॉप वेरिएंट वाला फील मिलने लगेगा। और फील ही नहीं है, मैं बोल रहा हूँ आपको लगातार फील के साथ जो पर्टिकुलर जो टॉप वेरिएंट के जो फीचर्स होते हैं वो सारे ऐड कर गए। साइड अगर डोर से एंटर करते हैं तो आपको टू टोन वाला मिलने लगता है, even three tone four tone कह सकते हैं क्योंकि ब्लैक है, ब्राउन है, पियानो ब्लैक फिनिश है, सिल्वर है। तो ये सारी चीज़ यहाँ सॉफ्ट टच वाला भी मटेरियल ऐड हो गया है। ये पियानो ब्लैक, यहाँ पे ये सिल्वर आपको हैंडल्स Z6 में जो नहीं मिलती वो Z8 select में यहाँ मिलने लगा है। बॉटल होल्डर्स की जगह है। ये भी लेदर सीट्स हो गई हैं और जैसे टॉप वेरिएंट में मिलता है वही सेम कुशनिंग, वही सेम सीट आपको टॉप वेरिएंट वाली यहाँ पे मिलने लगी है। इसके अलावा भाई अंदर आते हैं तो ये जो फील है, और स्पेशली स्कॉर्पियो का जो ये बैठने का ये जो ए पिलर पे ग्रैब हैंडल है ना, मज़ा आ जाता है यार बैठो आपको जो ये फील। इसीलिए ये कुछ कुछ ऐसे फीचर्स हैं ना जो सीधे इसको 50 लाख वाली कार को बैंड बजा देते हैं भाई। यही सारे वो फीचर्स हैं जो फील, जो बिग डैडी महिंद्रा ने अगर नाम बिग डैडी स्कॉर्पियो एन का दिया है तो कुछ सोच समझ के दिया है। वो बिग डैडी वाला फील आपको इस कार को देखते ही और बैठते ही समझ में आने लगेगा। वहीं आपको लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील भी यहाँ पे मिलने लगी है। साथ ही जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, पहले तो की मैं निकाल दूं भाई, की आपको दिखा दूं, एक महिंद्रा और एक मारुति, दो नहीं मान रहा है। इस की को थोड़ा सा अपडेट कर दे तो मज़ा आ जाए। लेकिन यहाँ पे आपको वही फ्लिप की मिलती है, साथ ही ये आपको लॉक अनलॉक की बटन मिलती है। दूसरी की जो मिलती है वो डमी मिलती है, केवल आप इसको फ्लिप की ओपन करके अपनी कार को स्टार्ट कर सकते हैं, यानी चाबी से ही ओपन करना पड़ेगा। लॉक अनलॉक सेंट्रल लॉकिंग का नहीं यूज़ कर पाएंगे दूसरी की से। यहाँ पे अगर मैं इसको लगा के भाई ओपन करता हूँ तो जो यहाँ पे एमआईडी है ये भी आपको टॉप वेरिएंट वाला ही मिलने लगा है, यहाँ पे आप देखेंगे। और साथ ही जो इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम है ये भी आपको 8 इंच का टॉप वेरिएंट वाला मिलने लगा है। आप नीचे के वेरिएंट में जाएंगे तो स्क्रीन अंदर की तरफ लगी रहती है, लेकिन ये जो पोर्शन अलग से लगा है ये आपको टॉप वेरिएंट वाला फील देगा। एक चीज़ है कि इसमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी नहीं है, मैनुअल एसी ही है। साथ ही इसमें आपको ड्राइव मोड्स भी ऐड कर दिए गए, यानी जो जिप जैप जूम जो आता है वो यहाँ पे आपको मिलने लगा है। तो ड्राइव मोड्स भी यहाँ पे ऐड हो गए हैं। साथ ही जो इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम है उसमें आपको एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो ये दोनों वायरलेस मिलने लगा है। यहाँ पे भी आपको सॉफ्ट टच पूरा फील मिलता है। स्कॉर्पियो एन की यहाँ पे बैजिंग मिल रही है। कूल ग्लव बॉक्स इसमें मिलता है, ठीक ठाक डिसेंट साइज़ का होल्ड यहाँ पे है। साथ ही यहाँ पे आपको चार्जिंग के लिए मोबाइल वगैरह रख सकते हैं, आपको यूएसबी पोर्ट मिलता है। दोनों सी टाइप यहाँ पे नहीं दिया है, सी टाइप देना चाहिए भाई, अब तो हर जगह अपडेट हो रहा है तो दो यूएसबी देने से अच्छा एक सी टाइप भी होता। हालांकि उसमें फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाला है, बट वो देते तो ज़्यादा अच्छा होता, क्योंकि जब नया वेरिएंट ऐड हो रहा है तो नई टेक्नोलॉजी और नई चीज़ें ज़रूरत की अगर ऐड होती हैं तो बड़ा अच्छा लगता है, क्योंकि अब हर जगह सी टाइप का पोर्ट आने लगा है। ये आपका हैंड ब्रेक रहा, यहाँ पे भी इसको लेदर का पूरा ऊपर तक रखा गया है ताकि ये अच्छा दिखे। सिल्वर फिनिश यहाँ मिल रहा है, दो बॉटल होल्डर मिल रहा है। ये भी आर्मरेस्ट आपको लेदर स्टिचिंग के साथ मिल रहा है, थोड़ा सा सॉफ्ट टच भी है। यहाँ पे अगर आर्मरेस्ट के अंदर स्टोरेज स्पेस बोलेंगे तो बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन हाँ आप अपना वॉलेट या मोबाइल या कुछ भी ऐसे घर की की हुई रख के उसको बंद कर सकते हैं तो वो सेफ रहेगी। वहीं पे आपको इधर पे केवल टिकट होल्डर मिलता है। यहाँ पे आएंगे तो आपको भाई सनग्लास होल्डर मिल रहा है, साथ ही ये लाइट्स मिल रही है, अच्छा खासा इसका विजिबिलिटी है, वाइट लाइट है। यहाँ पे माइक का ऑप्शन मिल रहा है। सनरूफ आपको Z6 में भी मिलता है, इस वेरिएंट में भी मिल रहा है। आपको पैनोरामिक सनरूफ नहीं मिलती, लेकिन इलेक्ट्रिक सनरूफ मिलती है जो कि ठीक ठाक डिसेंट साइज़ में। दूसरी तरफ भी आएंगे तो यहाँ ये पैसेंजर्स के लिए वैनिटी मिरर दिया हुआ है, साथ में लाइट भी दी हुई है। तो ये अच्छी चीज़ है कि भाई घर की जो होम मिनिस्टर है उसका ध्यान रखा गया है, लाइट दी गई है। बाकी यहाँ पे आपको सारे बटन्स मिलते हैं, एसओएस का भी मिलता है, आइडियल स्टार्ट स्टॉप मिल रहा है, ट्रैक्शन का बटन मिल रहा है, हिल डिसेंट कंट्रोल मिल रहा है, ड्राइव मोड्स का मैंने आपको बता ही दिया। अब चलते हैं पीछे की तरफ, और पीछे वाली सीटिंग भी कैसी है यार, फील तो पूरा आता है स्कॉर्पियो में और स्कॉर्पियो एन में कि आप जब आगे बैठते हो ना तो वो कमांडिंग पोजीशन ऐसी लगती है कि आप रोड को पूरी तरह से देख रहे हो और अपनी कार को भी पूरा देख रहे हो कि भाई कहाँ जा रही है या जो भी कॉर्नर्स है वो पूरा ध्यान में रखते हो। सेफ्टी वाले सारे फीचर्स मिल रहे हैं, चाहे A B S E B D की बात करें, और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है सिक्स एयर बैग्स इसमें मिल रहे हैं भाई इस वेरिएंट में। ये एक अच्छी चीज़ है कि टॉप वेरिएंट ऐसे ही नहीं है, टॉप वेरिएंट ये जेन्युइनली है सेफ्टी के हिसाब से भी, ना कि केवल cosmetic changes look and feel में। चलते हैं पीछे की तरफ, वहाँ से आपको दिखाते हैं। तो भाई पीछे वाली सीट पे आ गए हैं, जो कि आपको ये सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट मिलती है। उसमें रिक्लाइनर भी आपको मिलता है कि आप इसको रिक्लाइन भी थोड़ा सा कर सकते हो। और जो लेग रूम की भी बात करें तो भाई अच्छा खासा लेग रूम है, फाइव नाइन मेरी हाइट है। और हेड रूम भी अच्छा है कि ये जो थोड़ा सा ऐसा शेप बनाया गया है कि थोड़ा सा हाइटेड भी बंदा, छः फुट का भी बंदा होगा तो आराम से वो बैठ सकता है। इसके अलावा आपको यहाँ बैक में भी रीडिंग लैंप मिलता है जो कि वाइट कलर में, यहाँ पे भी आपको ग्रैब हैंडल दिया गया है। एयर रेयर पैसेंजर्स के लिए एयर वेंट्स यहाँ पे दिए गए हैं, जिनका कंट्रोल भी दिया गया है कि एयर को केवल आप कंट्रोल कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे सी टाइप पोर्ट दिया गया है। भाई सी पोर्ट यही जो मैं बात कर रहा था ना, आगे भी एक दे दिए होते तो बढ़िया रहता। बाकी थर्ड रो के लिए ईजिली आप यहीं से इसको इस तरह से ऐसे टम्बल कर सकते हो, वन टच डाउन है सीट। तो भाई पीछे की तरफ तो मैं बैठ गया हूँ और यहाँ पे भी ठीक ठाक डिसेंट साइज़ है, बच्चों के लिए ये सीट अच्छी है और अडल्ट में भी कोई साढ़े पाँच फीट का है तो वो आराम से यहाँ पे बैठ सकता है, क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पे जो नी है और अंडर थाई सपोर्ट है वो कम है। छोटे बच्चों के लिए और कम हाइट वाले लोगों के लिए ठीक ठाक स्पेस है कि वो अच्छा खासा यहाँ पे अपनी जर्नी कर सकते हैं। यहाँ पे अब आपको सीट बेल्ट मिल रहा है, साथ ही यहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट का जो सॉकेट है ये पीछे से भी आप यूज़ कर सकते हैं और यहाँ से भी यूज़ कर सकते हैं। तो चार्जिंग के लिए आपको एक सोर्स मिल जाएगा, यहाँ पे आप अपना मोबाइल वगैरह रख सकते हैं। साथ ही यहाँ थर्ड पैसेंजर के लिए भी आपको लाइट दी गई है। और इसके अलावा यहाँ पे भी जो रेयर सीट्स हैं दोनों तरफ आपको हेडरेस्ट मिलता है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलता है, तो ये अच्छी चीज़ है। तो ठीक ठाक आप अगर थर्ड रो में भी कोई पैसेंजर बैठता है तो अच्छी खासी जर्नी वो सौ डेढ़ सौ किलोमीटर की आराम से कर सकता है। तो भाई ये डिटेल्स हो गई थी Scorpio N Z eight select variant की। आपको सब दिखा दिया कि भैया वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है और जितने पैसे बढ़ाए गए हैं वो जस्टिफाई करते हैं। जैसा कि मैंने थार वाला भी वीडियो आपको बताया था ना, अर्थ एडिशन, जो उसमें चालीस हज़ार रुपये बढ़ाए गए थे वो बड़ा वैल्यू फॉर मनी था, इसीलिए मैं बोलता हूँ वो वीडियो नहीं देखा है तो मेरे जाके वीडियोज़ में आप यूट्यूब में देख सकते हो। और साथ ही ये भी जो वेरिएंट है ये भी वैल्यू फॉर मनी हो गया है, स्पेशली अगर आप डीजल ऑटोमेटिक लेते हो, क्योंकि उसमें आपको जो अंतर है वो सिर्फ साठ हज़ार का है। तो भाई वहीं अगर पेट्रोल आप मैनुअल वेरिएंट लेते हो इसका Z8 select का तो आपको सत्रह लाख का एक्स शोरूम प्राइस है। वहीं डीजल में आप जाते हो तो आपको अट्ठारह लाख का मिलता है, यानी पेट्रोल और डीजल में एक लाख रुपए का अंतर है। और Z6 में तो पेट्रोल वेरिएंट आता ही नहीं था भाई, यहाँ पे आपको कम से कम पेट्रोल वेरिएंट भी ऐड हो गया है। और वहीं ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की अगर बात करें तो पेट्रोल में ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपको साढ़े अठारह लाख का पड़ता है एक्स शोरूम, और वहीं अगर आप डीजल में ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन लेते हो तो सिर्फ आपको 19 लाख रुपए में एक्स शोरूम पड़ता है। तो भाई एक तरह से काफ़ी वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट के साथ जो इसकी प्राइसिंग है वो काफ़ी एग्रेसिव रखी है महिंद्रा ने, और उनको ये समझ में आ गया कि भाई किसी ना किसी तरह चाहे वो वेरिएंट वाइज या फीचर्स वाइज इसको अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट किया जाए तो एक ये वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट के साथ एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट भी बन जाता है। और जब प्रोडक्ट शानदार हो जाता है तो वो अपने ही सेगमेंट में नहीं, अपने सेगमेंट के इर्द गिर्द जितने भी राइवल्स रहते हैं, स्पेशली प्राइसिंग को लेके, यानी अगर आप 17 से लेके 20 लाख के बीच में, ये उन सारे ही अपने कॉम्पिटिटर्स को एक अच्छी टक्कर दे सकेगा। तो भाई अब एंड ऑफ द वीडियो एक बात आ जाती है कि इसमें कौन सी वेरिएंट तो मैंने बता दिया कि Z8 आप सेलेक्ट लीजिए, लेकिन डीजल लें कि पेट्रोल लें, कि भाई अगर आपकी ज़्यादा रनिंग नहीं है तो आप पेट्रोल पे जा सकते हैं और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ ले सकते हैं। लेकिन अगर आपकी ज़्यादा रनिंग है और थोड़ा सा सिटी मिक्स है तो आप डीजल में ऑटोमेटिक जाओ, क्योंकि वो जो डिफरेंस है वो बहुत कम है और चाहे फीचर्स की भी बात करें वो भी अच्छे खासे हैं। तो एक वैल्यू फॉर मनी जो प्रोडक्ट ये बन जाता है स्कॉर्पियो एन का Z8 select diesel automatic. हाँ, एक क्लॉज छोटा सा यहाँ पे रहता है कि भाई ये केवल टू व्हील वाले ऑप्शन में यानी फोर बाई फोर के ऑप्शन में ये वेरिएंट आपको नहीं मिलेगा। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट सेक्शन में मुझे बताना, और अगर कुछ ऐसी चीज़ लगती है कि भाई वैसे तो मेरे हिसाब से ये वेरिएंट जो है वो काफ़ी परफेक्ट है, लेकिन आपको लगता है कि अगर एक आध चीज़ और ऐड होनी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। हाँ, एक चीज़ और है, अगर आपको इसी तरह की बेस्ट डील्स, ये तो एक्स शोरूम प्राइसिंग होगी, लेकिन जब बहुत सारे इसमें एड ऑन्स होते हैं ना तो अमाउंट बढ़ जाता है, अच्छा खासा डेढ़ दो लाख रुपए ऐड हो जाता है। लेकिन उसमें अगर अच्छी डील चाहते हो आप तो आप टीएम महिंद्रा गुड़गांव से कांटेक्ट करो, डिस्क्रिप्शन में मैं उनका नंबर भी दे दूंगा, तो आपको एक बेहतरीन डील भी महिंद्रा के प्रोडक्ट पे मिल जाएगी। तो दोस्तों बाय बाय, टेक केयर और जय हिंद।
Please like, share and subscribe, and don't forget to press the bell icon and stay tuned to AutoTube India.